बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 182 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 182 है अबाउट अनोनिमस पाइप्स। जिस तरह के हमने प्रीवियसली देखा है कि दो तरह की पाइप्स हैं, एक अनोनिमस पाइप्स हैं और एक नेम्ड पाइप्स हैं। फर्स्टली हम अनोनिमस पाइप्स को डिस्कस करते हैं। अनोनिमस पाइप्स जो है वो आपको जिस तरह प्रीवियसली भी हमने डिस्कस किया था कि जी वन वे कम्युनिकेशन करती हैं, यानी कि हाफ डुप्लेक्स हैं, सिर्फ एक डायरेक्शन के अंदर कम्युनिकेशन कर सकती है। एक प्रोसेस अपनी आउटपुट किसी दूसरे प्रोसेस को एज इनपुट सेंड कर सकता है, लेकिन दूसरा प्रोसेस वापस पहले वाले प्रोसेस को इन्फॉर्मेशन सेंड नहीं कर सकता। हाफ डुप्लेक्स कम्युनिकेशन है। और आ, बड़ी सिंपल सी आ, ये पाइप्स हैं। ये बाइट ओरिएंटेड कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होती हैं। अगर बाइट बाय बाइट आपने डेटा सेंड करना है, कोई अगर मैसेज ओरिएंटेड कम्युनिकेशन है उसके लिए ये सूटेबल नहीं है। बाइट वाइज आपने डेटा सेंड करना है या नंबर ऑफ बाइट सेंड करना है और आपको पता है कितने नंबर सेंड करने हैं, तो उस तरह की कम्युनिकेशन के लिए ये सूटेबल है। जो भी आप एक अनोनिमस पाइप क्रिएट करेंगे उसके दो हैंडल होंगे, एक रीड के लिए और एक राइट के लिए। जो राइट करने वाला प्रोसेस है वो राइट हैंडल यूज़ करेगा, जो रीड करने वाला प्रोसेस है वो रीड हैंडल यूज़ करेगा, और उस पाइप के थ्रू दोनों प्रोसेसेस आपस में कम्युनिकेट करेंगे। एक रीड हैंडल को यूज़ कर रहा होगा और एक राइट हैंडल को यूज़ कर रहा होगा। और अगर आपको इस पाइप को क्रिएट करना है तो इसके लिए आपके पास एपीआई अवेलेबल है, क्रिएट पाइप। क्रिएट पाइप के फंक्शन से आप अनोनिमस पाइप को ईजीली क्रिएट कर सकते हैं। तो ये क्रिएट पाइप का फंक्शन देखते हैं। इस क्रिएट पाइप के फंक्शन के अंदर आप देख सकते हैं कि जी दो हैंडल हैं, दो पॉइंटर टू हैंडल्स हैं, एक पी एच रीड और एक पी एच राइट। और इसके अलावा सिक्योरिटी एट्रीब्यूट्स हैं, इनको हमने पहले कई दफ़ा डिस्कस किया। और साइज़ ऑफ पाइप है, ये जो सी बी पाइप है ये एक जस्ट सजेशन है कि जी इतना आप साइज़ रखना चाहते हैं। अगर आपने नहीं कुछ स्पेसिफाई किया हुआ तो डिफ़ॉल्ट इसका ज़ीरो होगा। आमतौर पे जब आप इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन परफॉर्म कर रहे हैं तो उसके अंदर दो प्रोसेसेस इन्वॉल्व होंगे, और वो दो प्रोसेसेस कैसे इन्वॉल्व हो सकते हैं? हो सकता है कि एक प्रोसेस पेरेंट प्रोसेस हो और दूसरा प्रोसेस जो है वो चाइल्ड प्रोसेस हो। अब फॉर एग्जांपल अगर जो पेरेंट प्रोसेस है वो आ, कुछ आउटपुट प्रोड्यूस करता है और चाहता है कि उस आउटपुट को वो सेंड कर सके to child process as input. Child process उस आउटपुट को अपनी इनपुट के तौर पे इस्तेमाल करेगा और आगे मज़ीद कोई और प्रोसेसिंग परफॉर्म करेगा। तो फिर चाइल्ड प्रोसेस के पास रीड करने वाला हैंडल होना चाहिए, यानी कि पी एच रीड जो है वो चाइल्ड प्रोसेस के पास होना चाहिए और पी एच राइट जो है ये पेरेंट प्रोसेस के पास होना चाहिए।
पेरेंट प्रोसेस ने क्योंकि राइट करना होगा, चाइल्ड प्रोसेस ने रीड करना होगा। पेरेंट प्रोसेस ने क्रिएट पाइप को, को कॉल किया, उसके पास दोनों हैंडल आ गए। अब वो चाइल्ड प्रोसेस को रीड वाला हैंडल कैसे पास करेगा? तो इसके लिए हमने स्टार्टअप स्ट्रक्चर्स की बात की थी, जब हमने प्रोसेस क्रिएशन की बात की थी तो स्टार्टअप स्ट्रक्चर की बात की थी। स्टार्टअप स्ट्रक्चर के अंदर आप इस हैंडल को स्पेसिफाई कर सकते हैं और इस हैंडल को ईज़िली फिर यूज़ किया जा सकता है। अगर आप एक पाइप में से डेटा रीड कर रहे हैं, एक प्रोसेस है वो पाइप में से डेटा रीड कर रहा है, रीड कैसे किया जाएगा? उसके लिए रीड फाइल का फंक्शन यूज़ होगा। तो उस सूरत में क्या हो सकता है कि अभी हो सकता है पाइप के अंदर कोई डेटा आया ही ना हो, जो सेंडिंग प्रोसेस है उसने अभी कोई आउटपुट जनरेट ही ना की हो, तो उस सूरत में आपका जो रीड फाइल का फंक्शन है वो क्या कर देगा, वो ब्लॉक हो जाएगा, उसकी एग्जीक्यूशन रुक जाएगी। In case the pipe is empty, अगर पाइप एम्प्टी है तो रीड फाइल के फंक्शन की एग्जीक्यूशन रुक जाएगी, वहाँ पे उसकी एग्जीक्यूशन ब्लॉक हो जाएगी जब तक कि पाइप के अंदर कुछ डेटा नहीं आ जाता। अगर कोई डेटा अवेलेबल है तो रीड फाइल का फंक्शन ईजिली वहाँ से रीड करता रहेगा और कितने बाइट्स रीड करेगा, जितने भी पाइप के अंदर अवेलेबल हैं या जितने आपने उसको स्पेसिफाई किए हैं वो सारे बाइट्स जो है रीड कर सकता। इन केस जो राइट वाला ऑपरेशन है वो राइट करना चाह रहा है, लेकिन आपकी जो कैपेसिटी है उस पाइप की वो फुल होगी, उसके अंदर मज़ीद कैपेसिटी नहीं है, वो मज़ीद डेटा एक्सेप्ट नहीं कर सकती। उस केस में जो राइट फाइल का फंक्शन है, राइट फाइल का फंक्शन जो है वो ब्लॉक हो जाएगा, उसकी एग्जीक्यूशन रुक जाएगी जब तक कि उसमें से कोई डेटा थोड़ा बहुत रीड नहीं हो जाता। जो ही रीड होगा तो फिर राइट फाइल का फंक्शन जो है आगे कंटिन्यू कर सकता। तो अनोनिमस पाइप्स जो हैं ये आपको पता है वन वे वर्क करती हैं। अगर आपने टू वे कम्युनिकेशन करनी है तो उस केस में आपको फिर दो अनोनिमस पाइप्स यूज़ करनी पड़ेंगी। एक पाइप यानी कि दो अलग पाइप्स होंगी। अगर एक प्रोसेस जो है वो एक पाइप के थ्रू रीड कर रहा है तो दूसरी पाइप के ऊपर वो राइट करेगा और इस तरह से टू वे कम्युनिकेशन परफॉर्म की जा सकती है।